Let's improve English. कौन चाहता है कोर्ट कचहरी के चक्कर काटना? मैं तो चाहता हूं कि मेरे दुश्मनों को भी कोर्ट कचहरी के चक्कर ना काटने पड़े। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं ऐसी बातों की जो कोर्ट वगैरह में की जाती हैं, अदालत में, न्यायालय में जिस तरह की बातें होती हैं, कोर्ट कचहरी, इस तरह की बातें हम English में कैसे कर सकते हैं आप इस वीडियो से सीखेंगे। इस वीडियो से आप काफ़ी कमाल के वर्ड्स सीखने वाले हैं जो आपके लिए बहुत यूज़फुल साबित होने वाले हैं। ऐसी बातें अक्सर हिंदी में करते हैं इस तरह के टॉपिक के ऊपर बात करते वक्त, तो इस वीडियो से आपको बहुत अच्छे वर्ड्स सीखने के लिए मिलेंगे। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना क्योंकि आपको बहुत फ़ायदा होने वाला है इस वीडियो को देखने पर। इससे पहले एक बार मैंने एक वीडियो बनाई थी क्राइम्स और क्रिमिनल्स से रिलेटेड vocabulary के ऊपर। उस वीडियो को भी आप ज़रूर देखना इस वीडियो को देखने के बाद, क्योंकि उसमें आपको जो वर्ड्स मिलेंगे वो क्राइम से रिलेटेड हैं। वो कुछ पहले, कुछ टाइम पहले मैंने वीडियो बनाई थी, उसका लिंक आपको यहाँ पर आई बटन में मिल जाएगा। तो फ्रेंड्स, देखते हैं इन्हें English में कैसे कहें। Who wants to be in and out of courts? Who wants to be in and out of courts? कौन काटना चाहता है कोर्ट कचहरी के चक्कर? I don't want even my enemies to appear in courts frequently. To appear in courts frequently. तो इस तरह से भी कह सकते हैं कि courts में उनको अपीयर होना पड़े बार बार, दुश्मनों को, ये भी नहीं चाहता मैं तो। I don't want even my enemies to appear in courts frequently. Frequently is an adverb of frequency, जिसका मतलब है बार बार। कल सुनवाई होगी। सुनवाई को English में क्या कहते हैं? The hearing will be held tomorrow. The hearing will be held tomorrow. तो फ्रेंड्स, सुनवाई को English में हियरिंग कहते हैं। बिना सुनवाई के आप कोई फैसला कैसे ले सकते हो? How can you take a decision without a hearing? How can you take a decision without a hearing? By the way, जो जज डिसीजन लेते हैं उसे English में हम वर्डिक्ट कहते हैं, वर्डिक्ट कहते हैं। उसने मेरे खिलाफ गवाही दी, तो गवाही देने को क्या कह सकते हैं? He testified against me. He testified against me. गवाही देने को टेस्टिफाई कहते हैं, और जो गवाही होती है, गवाही एज अ नाउन, उसको हम English में टेस्टिमोनी कहते हैं, टेस्टिमोनी। क्या तुम जज के सामने गवाही दे सकते हो? Can you testify before the जज? जी हाँ फ्रेंड्स, बिफोर का मतलब पहले होता है, लेकिन बिफोर का मतलब इन फ्रंट ऑफ भी होता है। फॉर्मली हम बिफोर का यूज़ इस तरह से भी करते हैं। Can you testify before the जज?
राकेश इस खून का चश्मदीद गवाह है, यानी उसको अपनी आंखों से इस जुर्म को होते हुए देखा है, इस खून को होते हुए देखा है। Rakesh is an eye witness of this murder. Rakesh is an eye witness of this murder. तुम ही इस चोरी के इकलौते गवाह हो, हम इसे कह सकते हैं you are the only witness to this heist. तो फ्रेंड्स, बड़ी चोरी को हम English में हाइस्ट कहते हैं। बाय द वे, ये वर्ड कुछ दिनों से काफ़ी कॉमन, काफ़ी पॉपुलर चल रहा है क्योंकि एक सीरीज़ आई है नेटफ्लिक्स पर, मनी हाइस्ट। अगर वो आपने देखी हो तो ये वर्ड आपने ज़रूर सुना होगा, मनी हाइस्ट। हाइस्ट का मतलब बड़ी चोरी होती है। आरोपी के ऊपर खून करने का इल्ज़ाम लगा है। किसी के ऊपर इल्ज़ाम लगाना मतलब उसे अक्यूज़ करना। The defendant is accused of having committed a murder. तो फ्रेंड्स, कोर्ट के अंदर वो इंसान जो अपराधी है, अपराधी है कि नहीं वो तो नहीं पता, लेकिन उस पर अपराध अभी लगाया गया है, उसे हम डिफेंडेंट कहते हैं। डिफेंडेंट, उसे हम डिफेंडेंट कहते हैं। The defendant is accused of having committed a murder. Defendant को हम अफेंडर भी कहते हैं। और अक्यूज करना मतलब कि आरोप लगाना। डिफेंडेंट का ऑपोजिट होता है कंप्लेनेंट। कंप्लेनेंट जो शिकायत लेकर आता है, जो कंप्लेन करता है, जो शिकायत दर्ज करता है किसी के खिलाफ कि इसने ऐसा किया है, उसे हम कंप्लेनेंट कहते हैं, या उसे हम प्लेंटिफ भी कहते हैं। प्लेंटिफ। आरोपी को कटघरे में खड़ा होने को कहा गया। The defendant was told to stand in the dock. The defendant was told to stand in the dock. जी हाँ फ्रेंड्स, उस कटघरे को English में हम डॉक कहते हैं। वैसे एक और जगह होती है जहाँ पर हमारा गवाह खड़ा होता है, गवाह को विटनेस English में कहते हैं। वो जहाँ खड़ा होता है उसे हम विटनेस बॉक्स कहते हैं। जबकि जिस पर अपराध लगा है यानी कि अफेंडर या फिर डिफेंडेंट, वो खड़ा होता है डॉक में, इन द डॉक। तुम मुकदमा ज़रूर जीतोगे। English में कहेंगे you will surely win this lawsuit. जी हाँ फ्रेंड्स, मुकदमे को, उस केस को हम English में लॉ सूट कहते हैं। लॉ सूट, मुकदमा। किसी के ऊपर कोई कंप्लेन है, कोई शिकायत है, तो उसके लिए मुकदमा होता है, उसे हम लॉ सूट कहते हैं। उसने मेरे खिलाफ एक मुकदमा चला दिया है। He has filed a lawsuit against me. He has filed a lawsuit against me. तो फ्रेंड्स, कोई आप पर मुकदमा कर देता है, उसे English में सू करना भी कहते हैं। He has sued me. He has sued me यानी उसने मुझ पर केस कर दिया है, मुझ पर मुकदमा चला दिया है। He has sued me यानी उसने मुझ पर केस कर दिया है, यानी वो कोर्ट कचहरी में चला गया है मेरी शिकायत करने के लिए। हम इसे ऐसे भी कह सकते हैं, he has pressed charges against me. मैं मुकदमा लड़ने के लिए तैयार हूँ। I am ready to litigate. I am ready to litigate. तो फ्रेंड्स, एक और वर्ड होता है लिटिगेट। लिटिगेट का मतलब होता है मुकदमा लड़ना, तो आप लिटिगेट का यूज़ कर सकते हैं। I am ready to litigate. Friends, देखा कितने कमाल के वर्ड्स आपको सीखने के लिए मिल रहे हैं, है ना ये काम के?
अगर ये वीडियो आपको यूज़फुल लग रही है तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए अगर आपने अभी तक नहीं किया है तो प्लीज़। उसने मुझ पे झूठा आरोप लगाया है। He has made a false allegation against me. He has made a false allegation against me. आरोप को हम English में एलिगेशन कहते हैं या एक्यूजेशन भी कह सकते हैं। मुझ पे लगाए गए सारे आरोप झूठे हैं। All the accusations levelled against me are false. तो फ्रेंड्स, आरोप लगाने को, एक्यूजेशन लगाने को हम उसे लेवल करना भी कहते हैं। और यहाँ पर आप प्रेपोजिशन अगेंस्ट भी यूज़ कर सकते हैं और एट भी यूज़ कर सकते हैं, दोनों ही सही है। All the accusations levelled at me और against me are false, are baseless, baseless हैं। मैंने पुलिस को अपना बयान दे दिया है। I have given my statement to the police. I have given my statement. तो फ्रेंड्स, बयान को हम सिंपली स्टेटमेंट कह सकते हैं। उसने एक गुमराह कर देने वाला बयान दिया है, यानी कि उसने ऐसा बयान दिया है जिससे कि पुलिस को गलत डायरेक्शन मिल जाए। He has given a misleading statement. He has given a misleading statement. उसे कड़ी सज़ा दे दी गई है। उसे कड़ी सज़ा दी गई है। He has been given a harsh sentence. He has been given a harsh sentence. तो फ्रेंड्स, सेंटेंसेस की तो हम हमेशा बात करते रहते हैं, लेकिन क्या आपको पता है सेंटेंस का मतलब सज़ा भी होता है। जब हम सेंटेंस को एज अ नाउन यूज़ करते हैं तो इसका मतलब पनिशमेंट भी होता है, सज़ा भी होता है। सेंटेंस को वर्ब की तरह भी इस्तेमाल किया जा सकता है। किसी को सज़ा देना, उसे सेंटेंस करना। इस सेंटेंस में देखिए, उसे उम्र कैद की सज़ा मिली है। He has been sentenced to life imprisonment. He has been sentenced to life imprisonment. Life imprisonment, life sentence भी बोल सकते हैं। हम कह सकते हैं he has been given a life sentence. तो फ्रेंड्स, यहाँ पर आप देख रहे हैं सेंटेंस एक वर्ब की तरह यूज़ हो रहा है और यहाँ पर पैसिव वॉइस भी है। आकाश को बरी किया जाता है। आकाश को बरी किया जाता है, रिहा किया जाता है। कह सकते हैं Akash is acquitted. Akash is acquitted. किसी को अक्विट करना मतलब उस पर जो इल्ज़ाम, जो आरोप लगाए गए हैं उनको गलत साबित कर देना और उसे बरी कर देना, तो उसे हम अक्विट करना कहते हैं। आकाश इज़ अक्विटेड। जो तुमने किया है वो एक बहुत बड़ा जुर्म है। इसे कहेंगे what you have done is a felony. What you have done is a felony. तो फ्रेंड्स, फेलनी का मतलब होता है a serious crime, a big crime, felony. इसका ऑपोजिट बाय द वे होता है मिसडिमीनर। मिसडिमीनर जो छोटा मोटा जुर्म होता है, जेब वेब काट लेना, मिसडिमीनर। तुमने उसे छुआ भी तो तुम्हारे गले में फांसी का फंदा होगा। English में कहेंगे there will be a noose around your neck if you lay a finger on him. Lay a finger मतलब अगर छुआ भी, अगर उसे ज़रा भी नुकसान पहुंचाया। If you lay a finger on him there will be a noose. जी हाँ फ्रेंड्स, उस फांसी के फंदे को हम English में नूस कहते हैं। There will be a noose around your neck if you lay a finger on him.
फांसी के फंदे का डर किसे दिखा रहे हो? Whom are you trying to scare by talking about a noose? तो फ्रेंड्स, नूस भी आपने देख लिया। तो फ्रेंड्स, इसी तरह से अपनी English को रेगुलरली इम्प्रूव करते रहने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना अगर आपने अभी तक नहीं किया तो। और फ्रेंड्स, वो वीडियो भी ज़रूर देखना जो मैंने बनाई थी क्राइम्स और क्रिमिनल्स से रिलेटेड vocabulary के ऊपर, उससे भी आपको काफ़ी कुछ सीखने के लिए मिलेगा। लिंक आपको यहाँ पर आई बटन में मिल जाएगा। यहीं पर जब आप वीडियो देखते हैं तो ऊपर एक आई बना होता है, आई पर क्लिक करेंगे तो उसमें वीडियोस दिखाई देती हैं, उसी को मैं कहता हूँ आई बटन पे वीडियोस मिल जाएंगी, मतलब वहाँ मिलेंगी। तो फ्रेंड्स, बात करते हैं अगले video lesson में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखना। Take care and bye bye.